सो हेलो एवरीवन, तो आज की FRB लेक्चर हम लोग करने वाले हैं bhakti movement and sufi movement. ये लेक्चर आपको बता दूं बहुत ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट लेक्चर नहीं है, लेकिन कर रहे हैं इसका मतलब यही क्वेश्चन आते हैं, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पे जो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जैसे फिलॉसफी वगैरह, मैं आपको बता दूंगा कि जिनसे क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस हैं, तो उसको आप रट लीजिएगा। बाकी जो पार्ट है वैसे तो यार सब इंपॉर्टेंट ही है इसमें, जो मैंने आपको पढ़ाया है, मैं जो इरेलीवेंट है वैसे भी मैं उस चीज़ को इंक्लूड नहीं करता हूँ जो मैं आपको पढ़ाता हूँ। तो जो भी मैं पढ़ाता हूँ तो बेसिस ऑफ PYQs काफ़ी सारी चीज़ें रहती हैं कि सो that कि वहाँ पे हम ज़्यादा हिट करें जो कि आपका ज़्यादा क्वेश्चंस जहाँ से निकलते हैं। तो पहली बात तो उसी का ही Mind मैप बना हुआ है, बट फिर भी, अ, जो नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस आते हैं इस टॉपिक से वो बहुत ज़्यादा नहीं हो-, होते हैं, ठीक है। मतलब आते तो हैं क्वेश्चन लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होते, तो इस सेंस से मैंने बोला कि उतना इंपॉर्टेंट नहीं जितना कि बाकी चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है। लेकिन करना क्यों है, क्योंकि क्वेश्चंस आते हैं, जैसे फिलोसफी से अभी जो SSC के रिसेंट क्वेश्चंस आए उसमें आते हैं, ये जो डिफरेंट हमारे सिख गुरु हैं इनसे क्वेश्चंस आते हैं, तो वो यहाँ पे सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं जो कि आपको करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले bhakti movement and then Sufi movement. I think यहाँ पे समा बांधने की ज़रूरत नहीं है, अभी समा का मतलब भी देखेंगे क्या होता है, ठीक है। It is अ, इसका मतलब म्यूजिकल रिसाइट होता है, अभी हम देखेंगे, ये एक उर्दू टर्म है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं समा बांधने की ज़रूरत इन द सेंस नहीं है, आप जानते हैं भक्ति मूवमेंट क्या है। तो मैंने आपको बताया था कि भाई जब वेद आए थे, है ना, तो वेद में हमने चार चीज़ें, चार कंपोनेंट पढ़े थे। एक तो कलेक्शन ऑफ हाइम, संहिता बोलते हैं, देन हमने अरण्यका जो कि कहाँ पे फॉरेस्ट में रिसाइट की जाती हैं, देन हमने पढ़े थे ब्राह्मणास, ब्राह्मणास में ये रिचुअल्स वगैरह लिखे हुए थे कि जो ब्राह्मण्स परफॉर्म करेंगे तभी सक्सेसफुल होंगे। देन बाद में आए थे हमारे उपनिषद, ये देखे थे हमने चार कंपोनेंट्स। तो हुआ क्या है धीरे धीरे कि जब हमारे जैन, अ, ये जैनिज़्म और बुद्धिज़्म डेवलप होने लगे या फिर हीटरोडॉक्स सेक्ट्स डेवलप होने लगे, तो भक्ति मार्ग भी जो है यहाँ से निकलने लगा कि भाई अगर आप, अ, प्योर डिवोशन दिखाते हो भगवान की तरफ, जैसे नहीं हमारे एक, अ, गुरु हैं वो जिनके पास विराट कोहली भी गए थे, बोलते हैं कि राधा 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 बोलते रहना चाहिए ना, नाम जप करते रहना चाहिए। तो वैसे ही मतलब कि प्योर डिवोशन भगवान की तरफ आप, अ, दिखाते हो, ठीक है। तो that is called as bhakti and that is called as, अगर आप इस्लाम में करते हो तो सूफी मूवमेंट। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे डिफरेंट फिलोसफीज डिफरेंट गुरुज के द्वारा दी गई। जो सबसे पहले, सबसे पहले इन दी सेंस आप, अ, मान सकते हो थर्टीन सेंचुरी एडी में इसका जन्म होता है, भक्ति मूवमेंट का साउथ इंडिया में जन्म होता है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। और जो जन्मकार माने जाते हैं वो माने जाते हैं शंकराचार्य या फिर शंकर इन शॉर्ट बोलते हैं, पूरा नाम है शंकराचार्य, जो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, लिखा हुआ मिलेगा आपको। तो शंकराचार्य ने अद्वैत की फिलॉसफी दी थी। अद्वैत, द्वैत का मतलब होता है डुअलिज्म, कि कोई चीज़ें दो हैं। अद्वैत का मतलब है दो नहीं है, एक है। क्या एक है? आत्मन और ब्राह्मण एक है। आत्मन मतलब जो सोल है, ब्राह्मण मतलब जो पूरा, अ, कॉस्मोस है, ये एक है, ये दोनों एक हैं, ये बोला था शंकराचार्य जी ने। विशिष्ट अद्वैत की फिलॉसफी दी थी रामानुजाचार्य ने। ये थे आपके केरल से, इनका जन्म केरल में हुआ था, इनका जन्म, जन्म हुआ था तमिलनाडु में। इन्होंने बोला था विशिष्ट अद्वैत, जिसको बोलते हैं क्वालिफाइड डुअलिज्म, क्वालिफाइड डुअलिज्म इसको हम बोल सकते हैं।
अब ये क्या है, ये, ये इसका मतलब ये कि इसमें भी अद्वैत है, मतलब कि एक ही है, लेकिन फिर भी जो आत्मन है वो ब्राह्मण से डिस्टिंक्ट है, अलग है। हैं दोनों एक, लेकिन फिर भी अलग है। <laughs> कैसे अलग है? जैसे आप ये एग्जाम्पल समझो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं पानी लूँ, ठीक है, और पानी में मैं नींबू नींबू का रस डाल दूँ तो मिक्स हो जाएगा। आपको समझ में आएगा क्या नींबू का रस है और क्या। ये एक हमारा <laughs> केमिस्ट्री के टर्म्स में अगर देखें तो कैसा मिक्सचर बन जाएगा, ये ये बन जाएगा एक होमोजेनियस मिक्सचर, है ना। और वहीं पे <laughs> यहाँ पे अगर हम तेल, पानी में तेल डाल दें तो दोनों आपस में मिल तो गए हैं लेकिन फिर भी डिस्टिंक्ट है, अलग-अलग हैं, वो आप समझ लीजिए विशिष्ट अद्वैत है, ठीक है। द्वैत यानी कि दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं, कोई आपस में एक नहीं है। और एक कहना मतलब ये है कि इसका मतलब हम ही भगवान हैं, ऐसा नहीं है। ऐसा बोला था माधवाचार्य जी ने, जो नॉर्थ इंडिया में इन्होंने ये फिलोसफी दी थी। नॉर्थ इंडिया में बाद में पहुंचा था ये भक्ति मूवमेंट, ठीक है। तो सबसे पहले कहाँ पे आया था? साउथ इंडिया में। शंकराचार्य ने अद्वैत की फिलोसफी दी और विशिष्ट अद्वैत की दी किसने? रामानुजाचार्य ने। द्वैत जो डुअलिज्म की बात करता है कि दोनों एक नहीं है, वो बोला था माधवाचार्य जी ने। और ये भी जैसे इन्होंने ये बोला था कि ये पूरा वर्ल्ड इल्यूजन है, माया है, इन्होंने बोला था नहीं भाई रियलिटी है वो, <laughs> ठीक है। तो जो भी आप फिलोसफी बिलीव करते हो, है ना, डिफरेंट फिलोसफीज़ हैं। शुद्ध अद्वैत दिया था वल्लभाचार्य जी ने, ये ध्यान रखिएगा। और द्वैत अद्वैत, द्वैत अद्वैत का मतलब क्या है कि दोनों आ, मतलब अलग-अलग भी है और एक भी है, वो थोड़ा सा इस टाइप का फिलोसफी है द्वैत अद्वैत। ये दिया था, इसी को हम भेदा भेद भी बोलते हैं, ये दिया था निम्बार्क आचार्य जी ने, ठीक है। तो ये सारी फिलोसफीज़ याद रखिएगा किसने कौन सी फिलोसफी दी थी। अगर कोई यहाँ पे नेमोनिक बना सकता है तो कमेंट में आप लिख सकते हैं, अगर किसी के दिमाग में नेमोनिक आता है, मतलब आप, आप याद कर सकते हैं ऐसे कि भाई ए एस, ठीक है, ए एस या फिर ऐसे करके आप ऐसे कुछ याद कर सकते हैं कि भाई शंकराचार्य ने अद्वैत दिया था, विशिष्ट अद्वैत दिया था रामानुजाचार्य ने, तो वी आर है ना, या फिर आर वी जैसे भी आपको याद करना है, या फिर, या फिर रवि करके याद कर सकते हो, रामानुजाचार्य और विशिष्ट अद्वैत रवि करके याद कर सकते हो, ठीक है। और इसको भी कुछ इसमें बना सकते हो आप, ठीक है, शैड करके कुछ सैड करके बना सकते हो, ठीक है। सैड मतलब शंकराचार्य और उन्होंने अद्वैत फिलोसफी दी थी, तो ऐसे करके आप कुछ निमोनिक बना सकते हो सो that आपको भूले नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो समझ में आना एक बात होती है और याद रहना और पेपर में करना एक बात होती है, ठीक है। समझ में तो आ गया फिलोसफी है, ठीक है, और अगर इस तरह से क्वेश्चन आया तो आप कर देंगे, लेकिन यूजुअली फैक्चुअल टाइप क्वेश्चन पूछता है कि भाई ये फिलोसफी किसने दी, तो वो तभी आप कर पाएंगे जब आपको याद रहेगा, और याद रहेगा उसके लिए तो रट्टा मारो खूब जो देर तक, या फिर कुछ ऐसा निमोनिक बना लो, ठीक है। तो वही चीज़ लिखी हुई जो मैंने आपको यहाँ पे बताई है कि क्या इसका मतलब है, वो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब आते हैं भक्ति सेंट्स के बारे में पढ़ते हैं, पढ़ लें अभी भक्ति सेंट्स के बारे में। अ, भक्ति सेंट्स के बारे में पढ़ें उससे पहले आ, ये जो भक्ति मूवमेंट है महाराष्ट्र में किस तरह से फैला, तो महाराष्ट्र में विट्ठल स्वामी टेम्पल है आपका, विट्ठल टेम्पल कहाँ पे है, ये विट्ठल टेम्पल है, पंढरपुर में। पंढरपुर में पड़ता है विट्ठल टेम्पल। ये पंढरपुर में विट्ठल, विट्ठल क्या है? तो विट्ठल है हमारे भगवान विष्णु। विष्णु जी को यहाँ पे मराठी में विट्ठल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो विट्ठल टेम्पल पंढरपुर में ये जन्मा, जहाँ पे हमारे जनानेश्वर, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम, ये ईयर याद रखना इंपॉर्टेंट नहीं है उतना, सेंचुरी याद रखिएगा अभी थर्टीन सेंचुरी एडी की बात हो रही है, ठीक है। तो जनानेश्वर, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम और रामदास, बस ये नाम याद रखना। और जैसे कि तुकाराम ने अभंग लिखे थे, which are kind of devotional poetries को अभंग के नाम से जानते हैं। रामदास जी ने दस बोध लिखे थे, नामदेव जी ने वरकारी सेक्ट फाउंड किया था। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ये वरकारी सेक्ट किसने फाउंड किया था? तो नामदेव ने फाउंड किया था, ठीक है। और भावार्थ दीपिका, भावार्थ दीपिका लिखी थी जनानेश्वर जी ने, which is a commentary on Bhagavad Gita and is also considered as the founder of Bhakti movement in Maharashtra. तो इंपॉर्टेंट चीज़ें ही लिखी हुई है, मैं क्या ही बोलूँ क्या इंपॉर्टेंट है और क्या नहीं। स्टार्ट करते हैं अभी किसमें, एक एक जो हमारे इंपॉर्टेंट है, जैसे कि रामानुजाचार्य के बारे में देख चुके हैं, इनका जन्म तमिलनाडु में हुआ था और उन्होंने विशिष्ट अद्वैत की फिलॉसफी दी थी। Ramananda he belong to Nirgun sect. अभी निर्गुण सेक्ट क्या है वो समझो। तो है क्या कि इसमें भक्ति मूवमेंट में ये बिलीफ है कि गॉड का या तो फॉर्म है या तो नहीं है। मतलब एक ऐसा सेक्ट है जो बोलता है कि नहीं भाई गॉड का फॉर्म है, गॉड इस तरह से दिखते हैं, उनके सुंदर सुंदर बाल हैं, एकदम काली काली आँखें हैं, ठीक है। तो इस तरह से पूरा वो गॉड को डिपिक्ट करते हैं एक ह्यूमन फॉर्म में, उनको बोलते हैं सगुन, जिनको बोलते हैं गॉड इज़ फॉर्म्ड, गॉड का कोई फॉर्म है। और जो फॉर्मलेस गॉड की बात करते हैं वो निर्गुण सेक्ट से। निर्गुण सेक्ट से जैसे अगर मैं एग्जाम्पल कोट करूँ तो कबीर दास हो गए हमारे, बोलते थे ना कि मतलब ना तो मतलब Hindus, Hindu god and goddesses को भी क्रिटिसाइज़ करते थे, इस्लामिक गॉड एंड गॉडेसेस को भी क्रिटिसाइज़ करते थे कि पत्थर पूजे हरी मिले तो मैं पूजूँ पहाड़, है ना। यानी कि वो इन सब आइडल वर्शिप पे बिलीव नहीं करते थे और फॉर्मलेस वर्शिप पे बिलीव करते थे। कबीर दास हो गए, गुरु नानक हो गए, ये सब निर्गुण सेक्ट से बिलोंग करते थे, ठीक है। गुरु नानक भी हो गए हमारे, ये भी निर्गुण सेक्ट से ही बिलोंग करते थे। और अगर हम शगुन सेक्ट से बात करें तो शगुन, सगुन में भी दो आ जाते हैं। एक वो जो भगवान शिव के आर्डेंट फॉलोअर बने, जिनको नयानर के नाम से जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि नयानर कौन है जो शिव जी को फॉलो करते हैं, और अलवर वो हैं जो विष्णु जी को फॉलो करते हैं। फर्स्ट फीमेल अलवर सेंट थी अंडल, ध्यान रखिएगा। वैसे तो हमारे काफ़ी सारे नयानर और जैसे आई थिंक 63 हमारे टोटल नयानर हुए और 12 अलवर हुए, लेकिन सबके नाम हमें याद नहीं रखने, बस ये अंडल के बारे में याद रखिएगा, she is the first female Alvar, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि किसके फॉलोअर्स को क्या नाम से जानते हैं। ये चीज़ क्लियर हुई आपको? देन डिस्कार्डेड, और इन्होंने क्या किया, रिचुअल्स एंड सेक्रीफाइसेस इन सबको डिस्कार्ड करते थे। ये मोनोथीस्टिक थे कि एक गॉड पे बिलीव करना। और सगुन सेक्ट से जैसे अगर मैं बात करूँ, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे तुलसीदास जी हो गए, है ना, मीराबाई हो गई, ठीक है, ये सब क्या है, तुलसीदास, मीराबाई, सूरदास, ये सब सगुन, क्योंकि ये जैसे तुलसीदास राम जी को मानते थे, मीराबाई और सूरदास जी कृष्ण जी को मानते थे, तो ये सगुन सेक्ट से बिलोंग करेंगे, ठीक है। और ज़्यादातर इनमें रिचुअल्स और सैक्रिफाइसेस को क्रिटिसाइज़ करते थे कि भाई ये सब नहीं होना चाहिए, रिचुअल्स एंड सैक्रिफाइसेस। कोई किसी भी कास्ट से हो वो भक्ति मार्ग पे फॉलो करके भगवान से कनेक्शन बिठा सकता है। ये है भक्ति मूवमेंट। चलिए तो अभी देखते हैं कहाँ पे थे हम लोग, यहाँ पे, ठीक है। तो रामनंदा जो है निर्गुण सेक्ट से बिलोंग करते थे, from North India, he was a disciple of Kabir Das. Ramnanda ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि कबीर दास भी आपके निर्गुण सेक्ट से ही थे। कबीर की अगर बात करें तो इनके दोहे हैं, ठीक है, और इनके जो आ, मतलब इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया हिंदू और इस्लामिक धर्म को, ये belong to the Nirgun sect. इनके जो कलेक्शंस है ना उनको हम जानते हैं बीजक और पंचवणी नाम से। इनके जो कलेक्शंस है, जो इन्होंने बातें कही, वो उसके कलेक्शन को हम बीजक या फिर पंचवणी के नाम से जानते हैं। फिर इसमें आपको देखने को मिलता है। और जो गुरु ग्रंथ साहिब है ना, गुरु ग्रंथ साहिब, उसमें भी इनके कलेक्शंस हैं, बिकॉज मैंने अभी आपको बताया कि गुरु नानक जो सिख धर्म के फाउंडर थे वो भी निर्गुण सेक्ट से बिलोंग करते थे और ये भी निर्गुण सेक्ट से थे, तो ऑब्वियस सी बात है इनकी कुछ उन्होंने जो कुछ बातें कही वो गुरु ग्रंथ साहिब में भी आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। चैतन्य महाप्रभु की बात करें तो ये जो वेस्ट बंगाल में भक्ति मूवमेंट फैलाया वो चैतन्य जी ने फैलाया और इन्होंने, ठीक है, इन्होंने प्रोपाउंड किया bhakti movement in Bengal. He was the founder of Gaudiya Vaishnavism, ठीक है। तो ही वॉज अ वैष्णवाइट, तो ये फाउंडर थे किसके, गौडिया वैष्णविज्म के, एक सेक्ट टाइप है ये गौडिया, ठीक है। विद्यापति की अगर बात करें, ही compose Padavali, love ballads and of Radha and Krishna, ठीक है। विद्यापति के रिगार्डिंग बस इतना याद रखना, उन्होंने पदावली जो है कंपोज की जो कि लव बैलेट्स हैं राधा और कृष्णा के। Purandar Das, he is considered as the father of Carnatic music. हम लोग ने स्टार्टिंग अच्छा भी नहीं पढ़ा है FRB में, तो हम पढ़ेंगे कार्न। वैसे तो मैंने आपको बैच में सारी चीज़ें करवा रखी हैं, कार्नेटिक म्यूजिक के फादर कंसिडर किए जाते हैं, मतलब ऑफेंड मत होना, बस ऐसे याद कर सकते हो कि मतलब बंदर और मतलब इस तरह से कुछ रिलेट करके आप याद कर सकते हो, ठीक है। बिलोंग ही बिलोंग फ्रॉम कर्नाटका, ठीक है। एंड वल्लभाचार्य जी की अगर बात करें तो ही गेव द शुद्ध अद्वैत फिलोसफी, जो अभी मैंने आपको बताया। He also gave the philosophy of Pushti Marg, ठीक है। इसी को ही हम शुद्ध अद्वैत, अद्वैत को शुद्ध अद्वैत को ही पुष्टि मार्ग बोलते हैं। Mirabai, she was the disciple of Vallabhacharya, जिनकी आप हम बात करें जिन्होंने शुद्ध अद्वैत philosophy the. She was the daughter of, sorry not daughter, she was daughter in law, ठीक है, बहू थी किसकी, बहू थी राणा सांगा की। और इन्होंने ही बोला था राणा जी माफ़ करना गलती मारे से हो गई, ठीक है। तुमको मजाक लग रहा होगा बट इट इज़ रियलिटी. इन्होंने जो अपनी एक पोइट्रीज़, क्योंकि ये लोग सब पोइट्री अपनी बनाया करते थे, जिस सो दैट मतलब इसी की वजह से बहुत लोग कनेक्ट हो पाए, कनेक्ट कर पाते थे, ठीक है। तो इन्होंने कहा था कि गलती मतलब किस सेंस में, बिकॉज इनकी राणा सांगा के जो बेटे थे उनसे शादी हुई थी। Rana Singh, Rana Sanga is considered as one of the greatest Rajput rulers of North India. Babur के साथ इन्होंने बैटल ऑफ खानवा लड़ा 1528 एडी में, और खानवा, बाबर ने भी इनकी तारीफ करी थी कि is one of the greatest Rajput rulers of his time. तो इन्हीं की बहू थी, ठीक है। अब एक्चुअली है क्या कि जिनसे इनकी शादी हुई थी राणा सांगा के बेटे से, उनकी डेथ हो गई थी 5-6 साल बाद। तो इसी वजह से इनको काफ़ी प्रताड़ना सहनी पड़ी, जिसकी वजह से इन्होंने सारा राजपाट एक तरह से छोड़ दिया पूरा। तो she was a Rathore princess but Rana Sanga was a Sisodia prince, ठीक है। और uh, मीराबाई की अगर बात करें, she was a bhakt of Krishna. Surdas की अगर बात करें, ही वॉज ब्लाइंड, हम बचपन से पढ़ते हैं, he belong to from Agra and he was a bhakt of Krishna. Tulsidas की अगर बात करें, अगेन ये हमारे राम जी के भक्त हैं और हमें पता है कि इन्होंने क्या लिखी, रामचरितमानस। किस लैंग्वेज में रामचरितमानस लिखी, कोई बता सकता है? हैं, अवधी लैंग्वेज जो आपकी कहाँ पे चलती है, ईस्टर्न यूपी में, है ना। तो कवितावली भी इन्होंने लिखी और गीतावली भी, ध्यान रखना, कवितावली, गीतावली सब और रामचरितमानस वो सब तुलसीदास जी ने लिखी। दादू दयाल की बात करें, ये भी निर्गुण सेक्ट से थे, he is founder of the Dadu Panth. Shankar Dev, Shankar Dev आप हम लोगों ने अपने, हम लोगों ने देखा था जब क्लासिकल डांसेस हम लोगों ने पढ़े थे, अभी FRB में तो नहीं, बैच में देखा था हम लोगों ने कि शंकर देव ने जो है, जो सत्तरिया क्लासिकल डांस है असम का, तो उसके फाउंडर कंसिडर किए जाते हैं। And he spread the bhakti movement across Assam. Assam में इन्होंने भक्ति मूवमेंट को स्प्रेड किया और इन्होंने नामघर भी सेटअप किए। नामघर इन द सेंस कि जहाँ पे लोग आते थे और ये सब रिसाइट वगैरह कर सकते हैं, गाना वाना गा सकते हैं, ठीक है। तो नामघर हाउसेस टाइप से बिल्ड किए इन्होंने, ठीक है। बोर गेट नहीं है, बोर गीत है ये, क्या है, बोर गीत। तो इन्होंने बोर गीत, बोर गीत ये संगीत है जो सत्तरिया डांस करते वक्त, परफॉर्म करते वक्त गाया जाता है। तो उसी के लिए इन्होंने नामघर डेवलप किया था, घर है एक तरह से, ठीक है। त्यागराज ये तमिलनाडु से हैं, इस भक्त ऑफ, ऑफ राम, ये ध्यान रखना है। एंड, uh, और कुछ, uh, एक नाम याद रखिएगा, नरसी मेहता, ठीक है, ये गुजरात से हैं, ठीक है, नरसी मेहता। ये अगर पूछ ले कहाँ से हैं, गुजरात से, ठीक है। तो हमें इतना ही याद रखना है और कुछ, हाँ अब आते हैं सिख गुरुज पे। तो गुरु नानक देव की अगर हम बात करें तो इन्होंने एक अपना अलग सेक्ट बनाया जिसको हम सिखिज्म के नाम से भी जानते हैं, यानी सिख धर्म के फाउंडर। ये निर्गुण सेक्ट से थे, ठीक है, निर्गुण सेक्ट से थे। और जो खत्री, जो हिंदूज़ में खत्री जो कास्ट होती है उससे बिलोंग करते थे, ठीक है। तो आपको पता होगा जैनिज़्म हो चाहे बुद्धिज़्म हो चाहे सिखिज़्म हो, ये हिंदू रिलीजन से ही ये सारे रिलीजन डेवलप हुए ड्यू टू सम डिफरेंसेस, ठीक है। तो और ख़ासकर उसका एक रीज़न जो देखने को मिला that was the orthodoxy of, या फिर जो रिजिडिटी थी जो ब्राह्मण्स की, उसकी वजह से थोड़ा सा यहाँ पे हमें ये रिलीजन्स देखने को मिलते हैं। तो गुरु नानक देव की अगर बात करें तो फाउंडर थे और इनका जन्म हुआ था तालवांडी जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान में पड़ता है। डेथ इनकी करतारपुर में हुई थी। इन्होंने लंगर सिस्टम, जिसको कि कम्युनिटी किचन के नाम से जानते हैं, जहाँ पे कोई भी किसी भी रिलीजन का हो आपस में मिल बांट के बनाएंगे खाना और खाएंगे, ठीक है। इनके आ, मतलब कि फॉलोअर डिसाइपल थे, इनका नाम था लहना, ठीक है, लहना, जिन्होंने नाम रखा गुरु अंगद देव। तो इन्होंने गुरुमुखी स्क्रिप्ट बनाई, जी गुरुमुखी स्क्रिप्ट जैसे कि आ, हम इसमें पढ़ते हैं आपकी जो में होती है देवनागरी स्क्रिप्ट, वैसे इसमें होती है आपकी गुरुमुखी स्क्रिप्ट, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है बस, गुरु अंगद दूसरे सिख गुरु थे और उन्होंने गुरुमुखी स्क्रिप्ट दी थी। तीसरे थे अमरदास साहिब और he was contemporary of Akbar, इसके अलावा इनके इनमें कुछ याद नहीं रखना है। तीसरे हमारे, सॉरी चौथे थे हमारे Guru Ramdas ji, he founded the city of Amritsar, ठीक है, अमृतसर यहाँ पे इन्होंने फाउंड करी। एंड गुरु अर्जन देव की अगर बात करें तो ही कंपाइल्ड दी आदि ग्रंथ, आदि ग्रंथ इन्होंने कंपाइल किया and he complete the construction of Golden Temple, जो इनके टाइम पे स्टार्ट हुआ था गुरु रामदास जी के टाइम पे अमृतसर में ही, तो जिसको कि हम हरमंदिर साहिब के नाम से भी जानते हैं। तो गोल्डन टेम्पल इनके टाइम पे इसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होता है गुरु अर्जन देव, और he was executed by Jahangir. Jahangir डर रहा था कि कहीं मतलब हमारे लिए थ्रेट तो नहीं है, जब ये अमृतसर डेवलप हुआ, गोल्डन टेम्पल डेवलप हुआ, तो ये डर गया जहांगीर और उसकी वजह से इन्होंने इसने इनकी हत्या करवा दी गुरु अर्जन देव जी की, ठीक है। गुरु हरगोविंद सिंह, गुरु हरगोविंद साहिब जी की अगर बात करें तो ही क्रिएटेड दी अकाल तख्त। ये एक तरह की पॉलिटिकल सीट है लोकेटेड इन दी अमृतसर के गोल्डन टेम्पल में, ठीक है। गुरु हर राय साहिब की बात करें तो he was contemporary to Aurangzeb, बस इतना ही ध्यान रख पता होना चाहिए आपको। एंड गुरु हरकिशन साहिब की अगर बात करें तो he was again the contemporary of Aurangzeb. And Guru Tegh Bahadur जो कि हमारे सेकेंड लास्ट सिख गुरु थे, he was persecuted by Aurangzeb because ये कश्मीरी पंडित्स का जो जबरन धर्म परिवर्तन हो रहा था उसको ये अपोज कर रहे थे गुरु तेग बहादुर जी, क्योंकि औरंगज़ेब ने जबरन धर्म परिवर्तन के ऑर्डर्स दिए थे जो कश्मीरी पंडित थे, और बहुत मतलब इसने इसने खुद ये बोला था कि ये जो है गुरु तेग बहादुर को इस्लाम अपनाने के लिए, तो उन्होंने मना कर दिया था एंड इसकी वजह से इनको प्रोसिक्यूट कर दिया गया था बाई औरंगज़ेब। गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह की अगर बात करें जो कि सिख धर्म के दसवें और अंतिम सिख गुरु थे, ही स्टार्टेड दी खालसा पंथ। तो एक तरह का वॉरियर क्लास था, ठीक है, ये एक तरह का वॉरियर क्लास था, ठीक है, किसमें, सिखिज्म में, ठीक है, खालसा पंथ। चलिए, तो यहाँ पे हमारा ये पूरा भक्ति मूवमेंट वाला पार्ट खत्म होता है। पे हमने डिफरेंट फिलोसफीज़ भी समझ ली, ठीक है, वाटर एंड ऑयल के एग्जाम्पल से। अच्छा ये बताओ हाँ कि वाटर और ऑयल का जो मिक्सचर अभी हम बताए थे, अगर इसको सेपरेट करना हो तो किस मेथड का यूज़ करेंगे? <laughs> ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ख़त्म होता है पूरा ये भक्ति वाला। अब आते हैं किस पे, और हाँ कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें। तो वीर शैविज़म जो है डेवलप होता है कर्नाटका वाले एरिया में। वीर शैविज़म क्या है, जिसको आप अभी सुनते होंगे लिंगायत कम्युनिटी की कर्नाटका की है, जिसको कि अभी हाल ही में बैकवर्ड क्लास से मॉडरेटली बैकवर्ड क्लास में डाला था कर्नाटका की गवर्नमेंट ने। तो वही जो लिंगायत हैं वो फॉलो करते हैं वीर शैविज़म को। तो वीर शैविज़म क्या है, इसमें इसको बासावन जी ने प्रपाउंड किया था, जिसमें ये पूरे रिचुअल्स वगैरह इन सब को, ये जो भक्ति मार्ग है कि भाई टेम्पल्स में जाके पूजा करना, ये इस सब को आइडल वर्शिप के खिलाफ, इस सब के अगेंस्ट थे। बस ये हैं शैवाइट, एक community Shaivite in the sense Shiv ji को फॉलो करते हैं, और शिव जी का जो सिर्फ जो लिंग होता है ना, हम पढ़ते हैं ना शिव जी का शिवलिंग, तो लिंग को बस वो एक उसको पहनते हैं एज आ एमुलेट, यानी कि ताबीज़ के तौर पे बस, और कुछ इस तरह से आइडल वर्शिप और ये सब कुछ नहीं।
ठीक है। और ये जो कास्ट वगैरह है इन सबको भी अपोज करते हैं। नरसी मेहता के बारे में बता दिया, गुजरात से सूरदास की कंपोजिशन है सुरसागर, सुरसावली और साहित्य लहरी, ठीक है। बाकी कबीर दास का तो मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया। अब आते हैं भक्ति सॉरी सूफी मूवमेंट पे। तो इसका ओरिजिन कहाँ से होता है? <laughs> लैंड ऑफ खजूर से। हाँ हाँ हाँ, खजूर, खजूर नहीं होगा, लैंड ऑफ काफिर होगा भाई, ठीक है, करेक्ट हो गया, मिल जाएगा। तो जो लैंड ऑफ काफिर है इसको लैंड ऑफ इस्लाम में बदलना है, यानी वो जहाँ पे हिंदू रह रहे हैं तो उसको लैंड ऑफ काफिर बोलते हैं, ठीक है। तो एक मतलब मकसद है कि भाई ये जो काफिर है इसको लैंड ऑफ काफिर को लैंड ऑफ इस्लाम यानी दारुल हर्ब में बदलना है। कैसे अचीव करेंगे? ये जिहाद करके, जिहाद मतलब रिलीजियस वॉर, और जो ये जिहाद करेगा उसको बोलेंगे मुजाहिद, ठीक है, और उसको जन्नत मिलेगी। तो ये होता है इसमें, ठीक है। बाकी अब बात करते हैं कुछ सूफ़ी सेंट्स की, और यहाँ पे कुछ सूफ़ी वर्ड्स के मतलब लिखे हुए हैं, जैसे कि तसव्वुफ़ का मतलब होता है सूफ़िज़्म, ठीक है, क्या हो गया, शेख, पीर या फिर मुरीद, ठीक है, मुर्शीद नहीं, मुरीद, ये होता है आपका स्पिरिचुअल टीचर, ठीक है, मुरीद स्पिरिचुअल टीचर, ठीक है, सॉरी मुर्शीद ही हो गया। मुरीद होता है आपका डिसाइपल, ठीक है, जो किसी को फॉलो करता है। खलीफा जो सक्सेसर होता है, ठीक है, कैलिफेट ही बोलते हैं। खानका क्या होता है? द हॉस्पाइस। हॉस्पाइस का मतलब होता है जैसे जहाँ पे ये सब सूफ़ी सेंट वगैरह लोग आएंगे, ठीक है, यहाँ पे मतलब इस तरह से रूम्स बने होंगे, यहाँ पे संगीत वगैरह जो भी गीत वगैरह ये गाएंगे और अपना स्पिरिचुअल डिस्कशन करेंगे, ठीक है, मकसद को पूरा करने के लिए। तो ये खानका का काम होता है। जैसे कि यहाँ पे हमने देखा था, यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे नहीं देखा था, यहाँ पे जैसे गुरुद्वारे होते हैं, ठीक है, गुरुद्वारा होते हैं, ठीक है, जैसे कि चैत्य विहार हमने बुद्धिज़्म में पढ़ा था, तो वैसे ही होते हैं खानका, दी हॉस्पाइस, ठीक है। समा की अगर बात करें म्यूजिकल रिसाइट होता है। रक्स की अगर बात करें डांस। फना मतलब सेल्फ एनिलेशन यानी खुद में डूब जाना, that is called as फना, है ना। आप गाना भी आया था एक फना। काफ़ी सारे हम डे टू डे वर्ड में, डे टू डे लाइफ में जो वर्ड यूज़ करते हैं वो आ, उनका जो ओरिजिन है वो उर्दू वर्ड से ही है, ठीक है। ज़ियारत क्या होता है? Pilgrimage to the tomb of Sufi saint. तो जो हमारे सूफ़ी संत लोग हैं तो उनकी जो दरगाह है वहाँ पे जो जाना होता है ना, जैसे कि कांवड़ यात्रा निकलती है हिंदू में, वैसे ही समझ सकते हो ज़ियारत है ये, ठीक है। चलो तो अभी हमारे जो कुछ सूफ़ी संत हैं इनके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा सूफ़ी संत नहीं और बहुत ज़्यादा चीज़ें इससे नहीं आती हैं। जो भक्ति मूवमेंट है इससे थोड़ा सा ज़्यादा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज़ कम्पेयर टू सूफ़ी, तो थोड़ा सा देख लेना, ठीक है। बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं आते हैं। ख्वाजा अली हुजरी ये हैं आपके, इनको डेटा गंज बख्श के नाम से जानते हैं। Sheikh Bahauddin Zakariya, he founded the leading khanqah. खानका आप समझिए क्या है, जहाँ पे मतलब ये रिलीजियस डिस्कशंस वगैरह होते हैं इन इंडियन, ठीक है। तो founded the leading khanqah in India at Multan. तो मुल्तान जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, इसमें सबसे पहला खानका इन्होंने बनवाया था शेख बहाउद्दीन ज़कारिया ने। He founded the Suhrawardi order, Suhrawardi order इन्होंने फाउंड किया। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इन्होंने चिश्ती ऑर्डर फाइंड किया। तो ये ऑर्डर्स हैं, आप ऐसे समझ सकते हो जैसे हमने भक्ति मूवमेंट में भी ये नहीं पढ़े थे, जैसे कि ये गौड़िया वैष्णविज़म हो गया, ठीक है, अलग अलग फॉर्म ऑफ ये डिफरेंट फिलोसफीज़ हो गई, तो वही है डिफरेंट फॉर्म ऑफ फिलोसफीज़ जो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। ये सुहरावर्दी ऑर्डर, ये चिश्ती ऑर्डर शेख मोइनुद्दीन चिश्ती ने फाउंड किया। अदर सेंट्स जो चिश्ती ऑर्डर के ही हैं, अगर हम बात करें शेख हमीदुद्दीन नागौरी, बस नाम थोड़ा सा ध्यान रखना। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, जिसके याद, जिसकी याद में कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण शुरू करवाया था। जरा बताओ बाकी दो रूलर्स कौन थे जिन्होंने कंप्लीट करवाया था? बाबा जरीदुद्दीन गंजेश शंकर, इस इनको बाबा फरीद के नाम से जाना जाता था, ठीक है, बाबा फरीद। और इनका मतलब इतना इंपॉर्टेंस कंसिडर किया जाता था कि भाई ये किसी भी इलनेस को क्योर कर सकते हैं। आपने आ, इनका नाम सुना होगा ए आर रहमान का, है ना, ज़रूर नाम आपने सुना होगा। इनका पहले नाम था दिलीप कुमार, तो माना जाता है, मतलब ये है कि ए आर रहमान की जो छोटी सिस्टर हैं, मतलब पहले इनका नाम दिलीप कुमार था, बाद में इन्होंने ये इस्लाम धर्म को अपना लिया था, इसलिए क्योंकि इनकी सिस्टर जो है वो काफ़ी बीमार हो गई थी और इस ठीक नहीं हो रही थी, तो एक आ, सूफ़ी संत के पास ये लोग गए थे, तो उन्होंने मतलब ठीक कर दिया था या फिर कुछ बोला था जो भी हुआ हो, तो इस तब से इनकी फैमिली ने जो है इस्लाम धर्म को अपना लिया। तो ये इसलिए थोड़े से आ, मतलब कंसिडर किए जाते हैं किसी भी इलनेस को क्योर कर सकते हैं, ठीक है। खैर बाबा ज़रूरुद्दीन, जैसे हिंदुइज़्म में भी होता है ना कि ये बाबा के पास चले जाओ तो ये क्योर कर देंगे, है ना, हमारे यहाँ तो क्या ही बताएं तुम्हें, खैर छोड़ो। Baba Zahiruddin Ganje Shankar, popularly known as Baba Farid, Sheikh Nizamuddin Auliya Mehboob Ilahi के नाम से जानते हैं, Sheikh Nasiruddin Mahmud, later he was known as Chirag e Delhi, Syed Mohammad Gesu Daraz, इनको जानते हैं एज बंद बंद नवाज, ठीक है, is also known as the Band Nawaz. बस थोड़ा सा ध्यान में रखना, गेसू दराज बंद नवाज राइम कर रहा है। शेख बदरुद्दीन समरकंडी, इन्होंने फिरदौसी ऑर्डर जो है फाउंड किया था, फिरदौसी ऑर्डर इन्होंने फाउंड किया था। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो चिश्ती ऑर्डर शेख मोइनुद्दीन चिश्ती और सुहरावर्दी ऑर्डर जो है, ये ऑर्डर वाला थोड़ा सा ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। बाकी तो ख़त्म, ठीक है। बाकी ये लेक्चर के जो नोट्स हैं आपको कहाँ पे मिल जाएंगे आप जानते हैं, जो Mind मैप है वो आपको Parmar SSC Telegram channel पे मिल जाएंगे। और कल हम लोग करेंगे, स्टार्ट करेंगे बहुत important and that is Mughal वंश हम लोग कल जो है स्टार्ट करने वाले हैं, मुगल एम्पायर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मुगल एम्पायर कल होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, कोशिश करेंगे एक ही लेक्चर में पूरा ख़त्म हो जाए। एंड संडे को आपको पता है आपका टेस्ट होगा परमार अकेडमी एप्लीकेशन पे, एंड वन शॉट होगा आपका यूट्यूब पे। Thank you. और लाइक वगैरह कर दिया करो, हैं बोलो ना तो करते नहीं हो, मतलब गजब बेइज्जती किया करते हो तुम लोग, लाइक तो कर दिया करो, हैं। धन्यवाद।